नमस्कार, आप देख रहे हैं next9spiritual, आपके साथ मैं हूँ रीना। आज हम बात कर रहे हैं केरल के सबसे अमीर मंदिरों में से एक की, जहां मंदिर में बाल गोपाल विराजमान है। इसके अलावा हम बात कर रहे हैं guruvayurappan के विश्व विख्यात मंदिर यानी गुरुवायूर मंदिर की, जिसे दक्षिण की द्वारिका भी कहा जाता है। यह मंदिर केरल के त्रिशूर जिले के गांव गुरुवायूर में है। गुरुवायूर केरल के साथ ही देश के प्रमुख तीर्थ स्थल माना जाता है। यह मंदिर त्रिशूर से करीब 25 किलोमीटर दूर है। गुरुवायूर मंदिर करीब 5000 साल पुराना है। माना जाता है इस मंदिर की स्थापना देवगुरु बृहस्पति ने की थी। मलयालम शब्द गुरुवायूर का अर्थ होता है जिस जमीन पर गुरुदेव ने वायु की मदद से स्थापना की हो। एक पौराणिक कथा के अनुसार कलयुग के प्रारंभिक काल में वायुदेव और देवगुरु बृहस्पति को कृष्ण जी की एक मूर्ति मिली जो कि द्वापर युग की थी। दोनों ने एक मंदिर बनवाकर मूर्ति की स्थापना की। वायुदेव और देवगुरु के नाम पर ही भगवान को guruvayurappan कहा गया है। मंदिर में भगवान guruvayurappan बाल रूप में विराजित हैं, यानी यहाँ बाल गोपाल की पूजा की जाती है। बाल गोपालन की मूर्ति के चार हाथ, जिसमें एक हाथ में शंख, दूसरे हाथ में सुदर्शन चक्र, तीसरे में कमल पुष्प और चौथे हाथ में गदा है। गुरुवायूर मंदिर को भूलोक वैकुंठम भी कहा जाता है, जिसका अर्थ होता है धरती का वैकुंठ लोक। गुरुवायूर मंदिर करीब 5000 साल पुराना है। सत्रहवीं शताब्दी में इसका पुनर्निर्माण किया गया। पौराणिक मान्यता के मुताबिक देवगुरु बृहस्पति के आग्रह पर मंदिर का निर्माण खुद विश्वकर्मा ने किया था। खास बात यह है कि गुरुवायूर मंदिर में दूसरे धर्मों के लोगों का प्रवेश प्रतिबंधित है। यहाँ हिंदुओं के अलावा और कोई नहीं जा सकता है। अगर आपको हमारी ये जानकारी अच्छी लगी हो तो कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और हमारे आने वाले वीडियोस के अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें।